या देवी सर्वभूतेश शक्ति रूपेड संस्थिता नमस्तसे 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 नमो नमहा नौरात्र में नो दिनों तक देवी के विभिन रूपों की पूजा की जाती है अलग-अलग रूपों में वो जगत मा के रूप में पूजी जाती है इश्वर का भवे सरूप, उनकी महानता और सरोचता को सिर्फ मा की ममता से पारिभाशित किया जा सकता है जिस प्रकार एक बच्चा अपनी मा में सारी खूबियां पा लेता है ठीक उसी प्रकार हम उस इश्वर को देवी यानि मा सरूप में देखते हैं पूरी दुनिया में शायद हिंदु धर्म ही एक ऐसा धर्म है जिसमें इश्वर में मात्र भाव को इतना महात्तो दिया गया है मा की स्रजनात्मक्ता को पूरे संसार के स्रिजन से जोड़ कर देखा जाता है साल में चार नौरात्र होते हैं जिनमें वर्ष में दो बार नौरात्र पूजा की जाती है यानि गर्मियों के शुरुवात पर और फिर सर्दियों के शुरुवात में मौसम में हो रहे बदलाओ काफी महत्वपूर्ण माने जाते हैं और बदलाओ के इनी दो पड़ाओं को दैविय शक्ति की पूजा के लिए उप्युक्त माना गया। ऐसा माना जाता है कि दैविय शक्ति प्रत्वी को वो उर्जा प्रदान करती है जिसकी वज़ा से वो सूरिक के चारों और चक्कर लगाती है। जिससे बाहरी मौसम में इस प्रकार के बदलाव होते हैं। इस प्रकार प्रकति में संतुलन बनाये रखने के लिए ही नौरात्र का उत्सव उस दैविय शक्ति को धन्यवाद देने के एक आउसर के रूप में मनाते हैं। ऐसे उत्सो का माहौल होने से हम अपनी शारीरिक और मानसिक सेहत दोनों को संतुलित कर बाते हैं। उस सर्वोट शक्ति के विभिन स्वरूपों के आधार पर ही नौरात्र को तीन तीन अलग अलग चर्णों में बाटा गया है। पूजा प्रारंभ होने के प्रथम तीन दिन देवी को शक्ति स्वरूपा कहा गया। शक्ति स्वरूप दुर्गा के लिए समर्पित करते हैं प्रथम तीन दिन। इसके अगले जो तीन दिन है वो धन और आश्वर की देवी लक्षमी के लिए और इसके बाद जो अंतिम तीन दिन है वो बुद्ध की देवी सरस्वती की आराधना के लिए समर्पित किया जाता है। तक देवी की पूजा अर्जना करते हैं, देवी के नव सोरूपों की वंधना करते हैं, आराधना करते हैं, नौरात्र के पांचमे दिन इसकंद माता की उपासना की जाती है, मुक्ष के द्वार खोलने वाली माता परम सुखदाई है, मा अपने भक्तों की समस्त इच्छाओं की पूर्ती करती हैं भगवान सकंद कुमार कार्थि के नाम से भी जाने जाते हैं ये प्रसिद देवासुर संग्राम में देवताओं के सेनापती बने थे पुराणों में इन्हें कुमार और शक्ती कहकर इनकी महिमा का वर्णन किया गया है इनी भगवान सकंद की माता होने के कारण मा दुरगा जी के इस स्वरूप को इसकंद माता के नाम से जाना जाता है इसकंद माता की चार भुजाएं है इनके ताहिनी तरफ की नीचे वाली भुजा जो उपर की ओर उठी हुई है उसमें कमल पुष्प है बाई तरफ की ऊपर वाली भुजा में वर मुद्रा में तथा नीचे वाली भुजा जो उपर की ओर उठी है, उसमें भी कमल पुष्प लिये हुए हैं, इनका वर्ण पूनता शुब्र है, ये कमल के आसन पर विराजमान रहती हैं, इसी कारण इन्हें पदमासना भी कहा जाता है, सिंग देवी मा का वाहन है। नौरात्र पूजन के पांचमें दिन का शास्त्रों में पुष्कल महत्तो बताया गया है, इस चक्र में अवस्थित मन वाले साधक की समस्त बाहे क्रियाओं और चित वृत्यों का लोप हो जाता है, ये वो पिशुद चेहदन स्वरूप की और अग्रेसर हो जाता है, साधक का समस्त लोकिक सांसारिक माईक बंधनों से विमुक्त होकर पदमासना मा इसकंद माता के सुरूप में पूणता तल्लीन होता है, इस समय साधक को पूण सावधानी के साथ उपासना की और अग्रेसर होना चाहिए, उसे अपनी समस्त ध्यान वृत्तियों को एकागर करते इस मृत्य लोक में ही उसे परमशान्ति और सुख का अनुभो होने लगता है, उसके लिए मोक्ष का द्वार सुमय सुलब हो जाता है, इसकंद माता की उपासना से बाल रूप सकंद भगवान की उपासना भी सुमय हो जाती है, ये विशेशता केवल इन ही को प्राप्त है, अतहा साधक को इसकंद माता की उपासना की ओर विशेश ध्यान देना चाहिए, सुर्य मंडल की अधिश्ठा त्री देवी होने के कारण, इनका उपासक अलोकिक तेज और कांती से संपन हो जाता है, एक अलोकिक प्रभा मंडल अधिश्य भाव से सदेव उसके चतुर्दिक परव्यापत हो रहता है, ये प्रभा मंडल प्रतिक्षन उसके योग खेम का निर्वान करता है, हमें एकाग्र भाव से मन को पवित्र रख कर मा की शरण में आने का प्रयत्न करना चाहिए, इस घोर भावसागर के दुखों से मुक्ति पाकर मुक्ष का मार्ग सुलभ बनान अगली कड़ी में हम जानेंगे देवी मा के छटे स्वरूप मा कात्याइनी के बारे में, यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है, तो आपसे अनुरूद है कि अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें, धन्यवाद, देवी मा की किर्पा आप पर सदयों बनी रहे, जै मादूर के